गर्मी के मौसम में जब ब्रेट पकोड़ा खाने का मन ना हो या पराथा काने का मन भी ना हो तो बनाए ये हलका फुलका मसाला आलू सेंडवेच इसे बनाना भी बहुत असान है इसे आप लंच में पैक करके भी ले जा सकते हैं ये टेस्टी होने के साथ साथ बहुत आज मैं बनाने वाली हूँ आलू मसाला सैंडविच इसे मैं बिल्कुल डिफरेंट तरीके से बनाऊंगी और नॉर्मली जो सैंडविच हम बनाते हैं वो थोड़ी ही देर में सौगी हो जाते हैं मैं आपको एक ऐसा डिफ दोंगी जिससे ना तो यह सौगी होगा और यह 3-4 दोंगी तक क्रिस्पी बना रहेगा सैंडविच बनाने के लिए चलते हैं मेरी कीचन में सैंडविच बनाने के लिए हमें चाहिए 4-5 मेरियम साइज के उबलेवे आलू हरा-धनिया एक कटा हुआ प्याज लाल मिर्च फाउडर चाट मसाला नमक गरम मसाला बारी कटी बेला मैं जीर के लिए मिसाला कॉकिल पॉसिबल नहीं है कि अधी किस्य है और्षा क्योंस दो दुदुरelles पॉसिबले के मैं मातु किसले भी चॉम्य ओर दुर्ग स्न allorash transforming कर सकते हैं अमूल तो अमूर बण हो हैं। इसमें हम ढालेंगे एक कटै HKT तो मेर्ज शेयर मिय्ष औरец मेर्णा她 अदाइब 1तचमच मेर्च जाली कई इसमें ख़商 मिर्च मियम चेयो कि इससे इसका फ्लेवर भी बढ़ जाता है और इसमें बड़ी अच्छी सी खुश्पू भी आती है इसे अच्छे से मैश करते हुए हम मिक्स कर लेंगे फ्लेम हमें बिल्दकुल स्लो ही रखनी है हाई नहीं करनी ताकि आलू अच्छे से भून जाएं दो मिनट भूनने के इसमें डालेंगे एक मुठी हरा धनिया थोड़ा साम लेंगे पुदीना और गर्मियों की स्पेशल चटनी बनती है कच्छे आम से हम लेंगे एक कच्छा आम कटा हुआ दो हरी मिर्च अधा चमच नमक और दो चमच लेंगे हम इसमें दही और एक सीक्रिट इंग्रीडियन हम डालेंगे इसमें थोड़ी सी बेसन वाली भुजिया इससे यह चटनी गाड़ी भी हो जाती है इसका कलर भी बहुत अच्छा आता है यह देखिए चटनी हमारी पिस गई है इसका कलर कितना अच्छा आया है और यह चटनी कितनी गाड़ी भी बनी है हमारा आलू का मसाला भी धंडा हो गया है अब हम लेंगे 2 ब्रेट स्लाइस उसमें हम पहले 1 एक स्लाइस पर बटर को अच्छे से स्प्रेड कर देंगे इस तरीके से दोसी स्लाइस पर भी हम बटर से स्प्रेट कर देंगे, बटर की एक लेयर लगाने से सैंडविच सौगी नहीं होता, क्योंकि इसके पर एक लेयर आजाती है आलू और ब्रेट के बीच में, हमने आलू का मसाला लिया था वो भी अच्छे से धंडा हो गया है, अब हम इस ब्रे इसे हम कवर कर देंगे और उपर से भी मिसके थोड़ा सा बटर लगा देंगे, क्योंकि इसे अभी तवे पर सेखना है, आप चाहें तो टोस्टर में भी इसे सेख सकते हैं, यह देखिए जो हमने बटर लगा था उसे हम नीचे कर देंगे, उस साइड को और उपर से भी हम बटर स्प्रेड कर देंगे, फ्लेम हम बिल्कुल स्लो रखेंगे, तभी हमारा सैंडविच क्रिस्पी और टेस्टी बनेगा, इसे हम पलट देंगे इस तरीके से और दोनों तरफ से अलट पलट के हम इसे क्रिस्पी और गोल्डन होने तक सेख लेंगे, ये देखिए, सेंविक हमारा सफ करने के लिए बिल्कुल रेडिया है इसे मैंने ग्रीन चपनी और टमैटो केचप के साथ सर्फ किया है अब चाहें तो म्याउनीस के साथ भी समय कर सकते हैं वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और हां घंटे का पटन दवाना ना भूलें बाई फ्रेंड्स मिलते है नेक्स वीडियो में